नमस्कार and welcome to Curiously Education. मैं हूं Prashant Mavani. I hope you are good. आज हम paytm में जो ट्रबल चल रहे हैं उसके बारे में बात करने वाले हैं। paytm के साथ जुड़े हुए कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को देखेंगे। पास्ट में भी paytm को कुछ प्रॉब्लम्स फेस करने पड़े थे, तो ये क्यों हुआ था इसको देखेंगे। आरबीआई के पावर्स, अभी paytm के साथ क्या हुआ है, एक्सपर्ट्स का क्या कहना है, और दूसरी जो अलग फाइनेंशियल कंपनीज हैं उनके ऊपर भी आरबीआई ने कुछ बैन या फिर बार लगाया था, तो ये क्यों लगाया था उसको समझेंगे। और ये सारी चीज़ें जो हो रही है इसकी इम्पैक्ट paytm पर क्या होगी इसके बारे में भी हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। आगे बढ़े उससे पहले dear friends, you can get in touch with me via Instagram, Facebook, Twitter. आप चाहे तो मेरी टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। Do check out my motivational podcast Curiously Forever. ये सभी बड़े प्लेटफॉर्म्स जैसे कि Spotify, Gaana, JioSaavan, Google podcast, Amazon music, इसके अलावा भी जो बड़े बड़े पॉडकास्ट के प्लेटफॉर्म्स हैं इस पर अवेलेबल है। Please do subscribe to my channel, share the lecture, hit the like button and stick your review in the comment section. 23 मई 2017 को paytm payments bank ने अपने ऑपरेशंस की शुरुआत की थी। paytm के फाउंडर हैं विजय शेखर शर्मा। आज paytm के पास 100 मिलियन से भी ज्यादा केवाईसी कस्टमर्स हैं। हर महीने paytm 0.4 मिलियन यूजर्स यानी कि 4 लाख नए कस्टमर्स जो हैं वो paytm को ज्वाइन करते हैं। तो अगर आप इसकी एवरेज निकालें तो हर रोज लगभग 13,000 से भी ज्यादा लोग जो हैं वो paytm को ज्वाइन करते हैं। हमारे देश में जो फास्टैग की सर्विस चल रही है तो सबसे ज्यादा फास्टैग यूजर्स जो हैं वो वाया paytm फास्टैग को यूज करते हैं। कुछ 8 मिलियन फास्टैग यूजर्स जो हैं वो paytm के साथ जुड़े हुए हैं। तो you can imagine कि 80 लाख जितनी कार्स या फिर ट्रक्स या फिर जो दूसरी ऐसी ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स हैं वो paytm का इस्तेमाल कर रही है। लोन्स की बात करें तो 3 महीनों की ही बात करें, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये जो दिसंबर वाला क्वार्टर है तो इसमें 4.4 मिलियन लोन्स, इसका टोटल है कुछ 2181 करोड़ रुपीस की लोन जो है वो paytm के माध्यम से डिसबर्स की गई थी। तो as you can see Paytm जो है ये एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, इसकी रीच जो है वो भी काफ़ी वाइड है। लेकिन क्या ये पहली बार ऐसा है कि paytm जो है वो ट्रबल फेस कर रहा है? The answer is no. 2018 में भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने paytm के ऊपर एक बार लगाया था, paytm को प्रतिबंध किया था कि आप नए कस्टमर्स को ऐड नहीं कर सकते। उस टाइम पर इश्यू ये हुआ था कि नए कस्टमर्स को एक्वायर करने की जो paytm की प्रोसेस थी और इसी के साथ साथ जो केवाईसी के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं इनका पालन paytm ठीक तरीके से नहीं करता था। ये आरबीआई ने अपने एक ऑडिट में पाया और इसी वजह से 2018 में भी paytm के ऊपर एक प्रकार का full stop Reserve Bank of India ने लगाया था।
अब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पावर्स की बात करें तो एक बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 है। इस बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट में एक सेक्शन 35A है और ये सेक्शन 35A जो है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को बहुत सारे पावर्स देता है और इन्हीं पावर्स का इस्तेमाल करते हुए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो किसी भी बैंकिंग कंपनी के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। और इसी सेक्शन 35A का इस्तेमाल करते हुए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इस बार भी paytm के ऊपर एक प्रकार का फुल स्टॉप लगाया है। अब 11th मार्च 2022 की बात है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने paytm payments bank को नए कस्टमर ऐड करने से मना कर दिया है, यानी कि अब paytm जो है वो नए कस्टमर्स ऐड नहीं कर सकता। कब तक नहीं कर पाएगा उस चीज को भी समझेंगे। प्रश्न ये उठता है कि आरबीआई ने paytm पर इस बार ये बार क्यों लगाया है, उसके पीछे बहुत सारे रीजंस हैं। लेट मी टेल यू कि अभी एक्सपर्ट्स जो हैं उनका कहना यह है कि अभी कोई एग्जैक्ट वायोलेशन paytm ने क्या किया है यह कहना तो मुश्किल है, लेकिन प्रेडिक्शन यही है कि केवाईसी के साथ जुड़े हुए रूल्स एंड रेगुलेशंस, फिर data storage, data privacy, data outsourcing के साथ जुड़े हुए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, इनका पालन शायद paytm ने प्रॉपरली नहीं किया है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है इनकी KYC, data storage, data privacy, data outsourcing के साथ जुड़ी हुई जो गाइडलाइंस हैं वो काफ़ी क्रिस्टल क्लियर हैं, इजी टू अंडरस्टैंड हैं। लेकिन बहुत सारी ऐसी फाइनेंशियल कंपनीज जो हैं वो इन सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को प्रॉपरली फॉलो नहीं करती हैं और फिर आरबीआई को ऐसे कुछ कठोर स्टेप्स उठाने पड़ते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने paytm को यह भी कहा है कि आप एक प्रॉपर आईटी ऑडिट फर्म को हायर कीजिए और अपनी जो आईटी सिस्टम है उसका एक कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम ऑडिट करके ये रिपोर्ट जो है वो हमें पेश कीजिए। जब हम इस रिपोर्ट को देख लेंगे and if we will be satisfied, यानी कि अगर आरबीआई सेटिस्फाइड होगी इस आईटी ऑडिट रिपोर्ट से, उसके बाद paytm के ऊपर कुछ डिसीजन लिया जा सकता है। उसके बाद शायद आरबीआई जो है वो paytm को फिर से नए कस्टमर्स ऐड करने की परमिशन दे दे। आरबीआई के शब्दों की ही बात करें, I would like to quote RBI here. Onboarding of new customers by Paytm Payments Bank Limited will be subject to specific permission to be granted by RBI after reviewing report of the IT auditors. This action is based on certain material supervisory concerns observed in the bank. अब देखते हैं कि एक्सपर्ट्स का क्या कहना है। एक योगेश पिरथानी हैं, वो पार्टनर हैं ईएलपी के, और उनका कहना यह है कि आरबीआई ने कई बार paytm payments bank को आईटी रिलेटेड जो इश्यूज चल रहे हैं उसके बारे में कहा और उनसे कहा कि आप हमें इसके रिपोर्ट दीजिए, लेकिन क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को सेटिस्फैक्ट्री रिस्पॉन्स paytm की तरफ से नहीं मिला, तभी फाइनली paytm ने इस प्रकार की स्ट्रिक्ट एक्शन जो है वो paytm पर ली है। क्या सिर्फ paytm के साथ ही ऐसा हुआ है? The answer is no. अगर हम अतीत की बात करें, इतिहास की बात करें, तो आपने नाम सुना होगा अमेरिकन एक्सप्रेस। अमेरिकन एक्सप्रेस जो हैं उनको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कहा था कि आप अपना डेटा सेंटर जो है वो इंडिया में स्थापित कीजिए। अमेरिकन एक्सप्रेस ने ऐसा नहीं किया तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भी अमेरिकन एक्सप्रेस के ऊपर एक बैन लगा दिया था।
फोर्टीन जुलाई 2021 की बात है, मास्टर कार्ड जो हैं उन्होंने भी कुछ ऐसा ही किया था। लोकल डेटा स्टोरेज के साथ जुड़े हुए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं इनको कंप्लायंस नहीं किया और इसी वजह से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मास्टर कार्ड के पर एक बैन लगा दिया था। Same thing goes with H D F C as well. H D F C को नए अपने क्रेडिट कार्ड यूजर्स और नए जो डिजिटल बैंकिंग इनिशिएटिव्स हैं इनको लॉन्च करने से आरबीआई ने मना कर दिया था, क्योंकि एचडीएफसी की जो इंटरनेट और मोबाइल बैंकिंग सिस्टम्स हैं इसमें बहुत सारे ग्लिचेस थे। तो as you can see dear friends के सिर्फ यहाँ पर paytm की बात नहीं है, कोई भी बैंक है, कोई भी फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कंपनी है, अगर वो चीज़ों को प्रॉपरली फॉलो नहीं करेगी तो आरबीआई जो है वो Section35A के तहत एक्शंस तो लेगी ही। अब प्रश्न ये उठता है कि ये जो चीज़ हो रही है इसकी इंपैक्ट paytm पर क्या होगी। जैसे मैंने आपको बताया कि हर रोज तेरह हजार से भी ज्यादा कस्टमर्स को paytm अपने प्लेटफॉर्म पर ऐड करता है, तो आज हो गई है थर्टींथ मार्च 2022, इलेवेंथ मार्च से ये बैन है, तो यू कैन कैलकुलेट कि तीन दिनों के कस्टमर्स जो हैं वो भी लूज हुआ। और जब तक ये चीज़ें जो हैं वो प्रॉपरली फॉलो नहीं होगी, जब तक ये ऑडिट रिपोर्ट बैंक को सबमिट नहीं किया जाएगा, आरबीआई को सबमिट नहीं किया जाएगा, तब तक ये बैन जो है वो रहेगा। तो paytm जो है वो अपने बहुत बड़े नए कस्टमर्स को ऑन बोर्ड ऐड करने से बैंड है, तो इससे कंपनी का बहुत सारा नुकसान होगा, उसकी इमेज भी जो है वो भी खराब होगी। और इसी के साथ साथ जून 2022 में paytm जो है वो स्मॉल फाइनेंस बैंक का लाइसेंस अप्लाई, अप्लाई करने वाला है और इस लाइसेंस एप्लीकेशन में भी इश्यूज हो सकते हैं, ये थोड़ा डिले हो सकता है और ओवरऑल paytm की जो स्ट्रेटेजी है, उसका जो ग्रांड प्लान है वो अफेक्ट हो सकता है because of the things that are going on. और इसमें कोई आरबीआई का कसूर नहीं है, आपने प्रॉपरली ऑडिट नहीं करवाया है तो इसकी वजह से ये बैन लगाया गया। तो देखते हैं कि आगे इसमें क्या होता है। That's everything from my side. जाते जाते आपको एक प्रश्न पूछना चाहता हूं, कौन सी बड़ी कंपनी है, ये फॉरेन की कंपनी है, एक छोटी सी हिंट है आपके लिए। तो ये जो कंपनी है इसने paytm में एक बहुत बड़ी अमाउंट जो है वो इन्वेस्ट की है। इस कंपनी का नाम क्या है बताइए। You have to stick your answer in the comment section and please do check out my motivational podcast Curiously Forever. Please do subscribe to my channel, share the lecture, hit the like button, stick your review in the comment section. I'll see you soon. Till then, stay curious. Jai Hind.